खबर मध्य प्रदेश के रीवा जिले से है, जहां सामाजिक कार्यकर्ता बीके माला ने पत्रकार वार्ता का आयोजन कर जिला पंचायत कार्यालय पर भारी वसूली का आरोप लगाया था। श्री माला ने कहा था कि फर्जी आदेश के तहत अलग अलग पदों के लिए नियुक्तियां निकाली गई थी, जिनमें जिला पंचायत के कर्मचारियों ने भर्ती करवाने के नाम पर मोटी रकम वसूली है। खबर चलने के बाद जिला पंचायत सीईओ स्वप्निल वानखेड़े ने पूरे मामले को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। आइए आपको सीधे ले चलते हैं जिला पंचायत कार्यालय, जहां जिला पंचायत सीईओ ने पत्रकारों से रूबरू होते हुए पूरे मामले पर स्पष्टीकरण दिया है।
जी, हमें भी अभी मीडिया से पता चला और विगत तीन दिन पूर्व ही ऐसा पता चला था शिकायत के आधार पर कि जिला पंचायत में कोई विज्ञापन हुआ है जिसमें फर्जी नियुक्ति और लोगों से पैसे के लेन देन की बात शिकायत में आई थी। उसमें मुख्य रूप से जिस शिकायतकर्ता का नाम था वो राहुल वर्मा का नाम लिया जा रहा था और राहुल वर्मा के साथ ही राहुल वर्मा द्वारा जो शिकायतकर्ता हैं उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि संजय सिंह उसमें राहुल वर्मा के साथ इन्वॉल्व हैं, संलग्न हैं। तो मैं इस बारे में जो आज बीके माला जी ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके संबंध में और राहुल वर्मा द्वारा जो फर्जी नियुक्ति के संबंध में शिकायतें प्राप्त हो रही थी उस संबंध में मैं यह कहना चाहूँगा कि जिन्होंने पैसे के लेन देन के साथ नियुक्ति की प्रक्रिया की है वो सारे लोग एफआईआर कराएं, मैं उनके साथ हूँ। और मेरी जैसा बीके माला जी ने दावा किया है कि उनके पास जो पेन ड्राइव है उस पेन ड्राइव में अगर मेरे किसी भी इस संलिप्त इस पूरे प्रकरण में संलिप्तता अगर पाई जाए तो मेरे विरुद्ध विधि संगत संपूर्ण कार्रवाई की जाए और दंड सहित की जाए। और अगर मेरी छवि को धूमिल करने की यह पूरी साजिश रची गई है तो मैं चाहता हूं कि इस साजिश का अतिशीघ्र पर्दाफाश किया जाए और पर्दाफाश के साथ साथ भी विधि संगत कार्रवाई भी मैं, क्योंकि मेरी प्रतिष्ठा और मेरी जो शासकीय दायित्वों में मैंने आज दिनांक तक कार्य किया है उसको कुठाराघात पहुंचाने का यह षड्यंत्र था और षड्यंत्र वर्तमान अध्यक्ष के भी मेरी शाखा से कभी नहीं या न मेरा उनका कभी कोई संबंध रहा है।
के भी
एक बिल्कुल जाऊंगा, हंड्रेड परसेंट जाऊंगा।
समाज सेवी के खिलाफ भी आप न्यायालय जाएंगे?
समाज सेवा का मतलब है समाज के हर वर्ग की रक्षा करना, ना कि एक वर्ग के बारे में एक पक्षी बात करना। दूसरा, मैं भी मानवाधिकार से संबंधित ज्ञान रखता हूं, मैं भी उनसे यह विनम्र करबद्ध प्रार्थना कर रहा हूं कि किस अब दोबारा किसी भी व्यक्ति, किसी भी अधिकारी कर्मचारी के विरुद्ध प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के पहले, जबकि मेरे द्वारा उनको सारे तथ्य बताए गए थे, तो यह भी मुझे भी ऐसा लगता है कि उस पूरे षड्यंत्र में वो भी शामिल हैं। और अगर अंत में मैं अपनी बात को कंक्लूज कर दूं कि अगर मैं बीके माला जी के प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर कि जो शिकायत करता है उन्होंने किसी ने मेरा नाम नहीं लिया, और मैं ना तो शिकायतकर्ताओं से मैं पुनः निवेदन करूंगा कि वो एफआईआर करें कि जिनको इन्होंने पैसा दिया, जिनके द्वारा उनसे राशि की मांग की गई। अन्यथा मैं उन सारे लोगों को जिन्होंने शिकायत किया, राहुल वर्मा और शिकायतकर्ता और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के जितने भी उसमें जिन्होंने किया है, उनके विरुद्ध मैं भी विधिसंगत कार्रवाई करूंगा। मैं भी उनके विरुद्ध अपने मान सम्मान और ठेस पहुंचाए जाने के लिए मैं भी न्यायालय जाऊंगा।
ये अठारह दस दो हज़ार बीस के हम मीडिया में शेयर कर रहे हैं कि जो डिस्पैच नंबर था वो डिस्पैच नंबर भी हम शेयर कर रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने मेरे ऊपर आरोप नहीं लगाया है, जिला पंचायत के ऊपर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि एक विज्ञापन जारी हुआ था जिसमें विज्ञापन में जो तारीख मुझे दिख रही है वो अठारह दस दो हज़ार अठारह की दिख रही है। अठारह दस दो हज़ार अठारह को यहाँ मयंक अग्रवाल सर पोस्टेड थे, लेकिन जब उनका सिग्नेचर चेक कराया गया तो अठारह दस दो हज़ार अठारह के जो सिग्नेचर है वो मयंक अग्रवाल सर के नहीं लग रहे हैं, वो किसी और के सिग्नेचर लग रहे हैं। तो ये पहले चेक करना पड़ेगा कि ये सिग्नेचर है किसके। ये ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये फर्जी सिग्नेचर है क्योंकि हमारे पास डिस्पैच रजिस्टर है। डिस्पैच रजिस्टर में हमने अठारह दस दो हज़ार अठारह का रजिस्टर लिया है और अठारह दस दो हज़ार बीस का भी है। मैं जब आया जून 2020 में मैं आया हूँ और 2020 के बाद अगर ये ऑर्डर जारी हुआ है तो उसमें मेरे सिग्नेचर नहीं है। वो ये अठारह दस दो हज़ार बीस का होगा तो वो मेरे सिग्नेचर नहीं है। और अठारह दस दो हज़ार बीस को संडे था, संडे के दिन डिस्पैच रजिस्टर में कोई भी डिस्पैच नहीं है जैसा कि वो पत्र में लिखा है। इसका मतलब वो सौ प्रतिशत फर्जी है। अगर अठारह दस दो हज़ार अठारह को वो जारी हुआ है तो उसमें मयंक सर के रजिस्टर साइन होना चाहिए, तो मयंक सर के भी साइन उसमें नहीं है। हम ये लोग चेक करेंगे कि अगर अठारह दस दो हज़ार अठारह में ज़िला पंचायत से ऐसा कोई ऑर्डर होता है तो संबंधित जो सीईओ जिला पंचायत थे उनसे उनके बारे में चर्चा उनसे पूछ लिया जाएगा कि आपके समय में ऐसा कोई जारी हुआ है क्या। ये पहली बात थी। दूसरी बात कि जो जो भी विज्ञापन जारी करके जो फर्जी तरीके से पैसे लेने का मामला सामने आया है, ये दो दिन पहले मुझे एक जन ने शिकायत भेजी थी, हमने तभी से इसकी छानबीन शुरू की थी, इसीलिए हमने ये डिस्पैच रजिस्टर पहले से ही निकाल के रखे थे। इसके फ़ोटो हम मीडिया के साथ शेयर कर लेंगे। मेरा इसमें कहना है कि मैं सबसे पहले जिन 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 का ये आरोप है कि पैसे लिए थे, मैं उनसे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप सीधा एफआईआर जारी कराएं और एफआईआर जारी करने में मैं खुद आपकी मदद करूंगा और जो हमसे लिखित में चाहिए वो हम लिखित में देंगे, जैसा भी लिखित में चाहिए, जो नियमानुसार चाहिए वो लिखित में देंगे। लेकिन कृपया आप एफआईआर ज़रूर कराएं क्योंकि एफआईआर कराने के बाद ही आगे हम कार्रवाई कर पाएंगे। तीसरा मेरा ये कहना है कि ये जो अगर फर्जी जारी हुआ है तो फर्जी जारी होने के बाद आ, कितने किसने जारी किया है इसके लिए इसमें ज़्यादा शायद समय नहीं लगेगा। हम पुलिस को ये भी हमारे तरफ से, जिला पंचायत की तरफ से ये जो ऑर्डर अगर फर्जी जारी हुआ है तो उसके लिए भी हम एफआईआर कराएंगे जिला पंचायत की तरफ से कि ये फर्जी एफ जारी हुआ है। और जो जो भी संबंधित हमें डाउट लग रहा है कि जिन पे ये जारी हो सकता है उनका भी नाम हम पुलिस को ज़रूर देंगे।
रही बात कि जो राशि लिया गया है या नहीं लिया गया है, इसके बारे में मैं ये ज़रूर नहीं कर सकता, लेकिन जैसा मैंने पहले कहा है कि अगर एफआईआर कराते हैं तो हम पुलिस को पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट, जितने भी डॉक्यूमेंट हमारे संबंधित है वो सब हम दे देंगे।
सर क्या जाँच कराई जाएगी आप लोगों की?
जांच इसमें क्योंकि हमने डिस्पैच रजिस्टर चेक कराया गया, इसमें तो कोई डिस्पैच जारी नहीं हुआ है, लेकिन अगर जिला पंचायत से कोई ना कोई व्यक्ति था, एक राहुल जिनका नाम बीके माला जी ने लिया है, वो कल ही मेरे पास जानकारी आई थी, मैंने उनसे संपर्क भी किया, तो उनको पहले ही जिला पंचायत से हमने कल ही हटा दिया था और उनके ऊपर भी हमने इंक्वायरी शुरू कर दी है। लेकिन हमारे पास जब तक कोई पुख्ता सबूत नहीं आएंगे तब तक हम उनको डिसमिस तो सर्विस से नहीं कर सकते, सस्पेंड ज़रूर कर सकते हैं, सस्पेंड करके हम उनके ऊपर जांच तो ज़रूर बिठाएंगे।